देखिए, Bihar की बेटी सोनल ने एक नया कीर्तिमान रच दिया है। कनाडा की नौकरी छोड़कर Bihar के अंदर शिक्षिका बनना पसंद किया है और इस कीर्तिमान को तवज्जो और ज़्यादा मिल जाता है जब Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव स्टेज से चढ़ के कहते हैं कि Bihar की बेटियां जो है अब कनाडा नौकरी नहीं करेगी, Bihar में नौकरी करेगी। देखिए, कल बीपीएससी टीआरई टू के जो सफल अभ्यर्थी थे उनको नियुक्ति पत्र बांटा गया, जिसको लेकर गांधी मैदान में एक भव्य आयोजन किया गया था और इस आयोजन में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मौजूद थे, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव मौजूद थे, उनके साथ ही कई और भी बड़े गणमान्य लोग वहां पर उपस्थित थे। ऐसे में जब मंच पर तेजस्वी यादव पहुंचे तो अपने अभिभाषण के दरमियान बोल पड़े कि यहाँ तो हम इतनी रोजगार सृजित करके दे रहे हैं कि Bihar के अंदर अब कनाडा की नौकरी छोड़कर लोग नौकरी करना पसंद कर रहे हैं। और तब तेजस्वी यादव सोनल अग्रवाल की बात कर रहे थे जो Vaishali की रहने वाली हैं। सोनल अग्रवाल Vaishali की निवासी हैं, लेकिन भुवनेश्वर में वो एक आईटी कंपनी में चीफ रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम कर रही थी और उसके बाद उनको कनाडा जाने का ऑफर आता है, कनाडा में आपको जॉब मिल रहा है, लेकिन सोनल अग्रवाल कनाडा के इस ऑफर को ठुकरा देती हैं और ठुकराने के बाद Bihar में उनका शिक्षिका के रूप में जब चयन होता है तो पहुंच जाती हैं पटना की गांधी मैदान में, ताकि नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव से उनको सर्टिफिकेट मिले। और उसके बाद जो उनका नाम है वो एक बार फिर से सुर्खियां बटोरने लगता है। तो सोनल अग्रवाल Bihar की बेटी हैं, बेंगलोर सॉरी पैच सोनल अग्रवाल Bihar की बेटी हैं, भुवनेश्वर में चीफ डेवलपमेंट एंड रिसर्च का काम कर रही थी, लेकिन जब उनको कनाडा से नौकरी का ऑफर आया तो वो ठुकराई, Bihar की नौकरी को स्वीकार कर ली। अब ऐसे में जाहिर सी बात है कि जब ऐसा कीर्तिमान रचा जाता है तो पूरे Bihar को इस पर गर्व होता है और इस बात को अगर कोई मुख्यमंत्री या उप मुख्यमंत्री मंच से बोल दे खड़े होकर तो इसकी महत्ता और भी बढ़ जाती है। अब ऐसे में सोनल अग्रवाल को जब Bihar में शिक्षिका नियुक्त किया गया है तो पूरा Bihar इस पर जश्न मना रहा है और सोनल अग्रवाल के जैसे कई और अभ्यर्थी Bihar पहुंचे जो उत्तर प्रदेश से थे, उत्तराखंड से थे, अलग-अलग राज्यों से आए थे Bihar के अंदर और उन सभी को नौकरी मिली। नौकरियां पाकर सभी खुश थे और सभी कोई thank you Nitish Kumar, thank you Tejashwi Yadav कहते नजर आ रहे थे। मैं आपको बता दूं कि Bihar में अब शिक्ष-, शिक्षक भर्ती के लिए नई नियमावली के तहत बहाली शुरू हुई है। बीपीएससी के तहत बहाली की जो परीक्षाएं हैं वो ली जाती है। टीआरई वन की परीक्षा हुई, उसमें भी नियुक्ति पत्र गांधी मैदान से ही बांटा गया था। टीआरई टू की परीक्षा हुई, उसमें भी कल नियुक्ति पत्र गांधी मैदान से ही बांटा गया, जिसमें तकरीबन छियानवे हजार से अधिक अभ्यर्थियों को कल नियुक्ति पत्र सौंप दिया गया। अब ऐसे में जो भव्य आयोजन था गांधी मैदान में, उसमें भरे मंच से तेजस्वी यादव ने ऐलान किया कि अब रोजगार के लिए किसी को कनाडा जाने की जरूरत नहीं है, रोजगार के लिए अब किसी को उत्तराखंड या फिर किसी और दूसरे राज्यों में जाने की जरूरत नहीं है। अब Bihar में हम इतना रोजगार दे रहे हैं कि बाहर के लोग कनाडा की नौकरी छोड़कर हमारे यहाँ नौकरी करने के लिए आ रहे हैं। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिएगा the HDNews के साथ। धन्यवाद।